Hello everyone, welcome to my channel Cell with Excel. Friends, आज हम देखेंगे कैसे आप सेलेक्टेड रेंज ऑफ सेल्स को पीडीएफ में कन्वर्ट करेंगे, एक स्पेसिफिक फोल्डर में सेव करेंगे और वो भी डिफरेंट नेम से। ओके, सो उसे करने के लिए सबसे पहले हम जाएंगे यहाँ डेवलपर टैब, विजुअल बेसिक। ओके, फिर हम यहाँ इंसर्ट करेंगे मॉड्यूल। और फ्रेंड्स, तो टाइम सेव करने के लिए हम यहाँ पे एक काम कर सकते हैं। मैंने एक कोड पहले से ही बना रखा है, तो सिंपली इसको पेस्ट कर देंगे और मैं आपको यहाँ से एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए ये कोड कैसे काम करता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने दो वेरिएबल्स लिए हैं, dim A and B. Okay, तो सबसे पहले जब हम इस मैक्रो को रन करेंगे तो ये सबसे पहले Sheet2 को एक्टिवेट करेगा। Sheet2 इसलिए क्योंकि हम Sheet2 पे काम कर रहे हैं, हमारा जो डेटा है वो Sheet2 पे है। ओके, तो Sheet2 को सबसे पहले ये एक्टिवेट करेगा। फिर हमने वेरिएबल जो ए है हमारा उसको हमने असाइन किया है seats, Sheet2 dot range. ये जिस नाम से हमें फाइल सेव करना है उसकी आ, सेल रेंज हम यहाँ पे दे देंगे। ओके, और ये जो बी है हमारा वेरिएबल, ये हमने पाथ डिफाइन किया है और ये हमारा ई, ई ड्राइव में पीडीएफ, पीडीएफ फोल्डर के नाम से हमारा एक फोल्डर है, ये एवरी टाइम उस फोल्डर में सेव होगी। ओके, नेक्स्ट कोडिंग है फ्रेंड्स यहाँ पे, आ, ये हमारा seats Sheet2 dot range, ताकि कोई मिस्टेक ना हो, कोई एरर ना आए, इसलिए हमने यहाँ पे seat Sheet2 dot range directly ले लिया है। और हमें आ, कौन सी रेंज को, आ, किस रेंज को हमें पीडीएफ में कन्वर्ट करना है, हम उस रेंज की आ, रेंज यहाँ पे दे देंगे। सो, हमें अभी यहाँ पे C5 से F12 मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि हमारे ये कुछ नंबर्स हैं यहाँ पे स्क्रीन पे, ये है C5 to F12, C5 to F12। So हमें इस रेंज को पीडीएफ में कन्वर्ट करना है। तो सिंपली हम चलते हैं हमारे विजुअल बेसिक पे। ओके, तो हमने यहाँ पे C5 F12 को हमने यहाँ पे दे दिया। उसके बाद ये ExportAsFixedPDF, और ये जो हमारी फ्रेंड्स आप यहाँ पे कुछ देख रहे हैं, यहाँ पे ये, ये जो कुछ कोड्स है, ये मैंने मैक्रो रिकॉर्ड करके मैंने बनाई है और उसमें मैंने कुछ मॉडिफिकेशंस किए हैं। ओके तो हमें जिस रेंज को पीडीएफ में कन्वर्ट करना है, हम यहाँ पे वो रेंज ले लेंगे। सीट्स ये जो रेंज है हमारा सी टू पे है डॉट रेंज सी फाइव से F twelve dot export as fixed format type export as fixed format okay ये हमारा और जो टाइप है वो होगा टाइप एक्सेल टाइप पीडीएफ और जो हमारा फ़ाइल नेम है, ये जिस नेम से हमें सेव करना है, वो है B and A and dot P D F B हमारा जो हमने वेरिएबल सेट किया था बी हमारा पाथ है लोकेशन है, किस लोकेशन में सेव होगी। तो हमने बी को जो हमने डिफाइन किया था यहाँ पे ई ई ड्राइव में पीडीएफ फोल्डर में ये सेव होगी। एंड ए जो है हमारा रेंज है, किस नाम से सेव होगी ये। तो ये हमारा एन ए जो वेरिएबल है, हमने यहाँ पे इसको दे दिया। एंड ये ये किस आ, किस फॉर्मेट में सेव करना है हमें? पीडीएफ फॉर्मेट चाहिए तो हमने यहाँ पे दिया नेम के बाद हमें लास्ट में डॉट पीडीएफ लगाना है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स ये हमें देना ही पड़ेगा। अदरवाइज़ वो पीडीएफ में सेव नहीं होगी। ओके देन हमारे पास ये कुछ और पैरामीटर्स है हमें इसे देखना नहीं है ऑटो पॉपुलेट ये ऑटो आती है ऑटोमेटिक आती है। तो यहाँ पे हम एक काम कर सकते हैं अगर आफ्टर पब्लिश होने के बाद हमें ये देखना है या नहीं देखना है तो इसे अगर हमें पब्लिश होने के बाद इसे ओपन करना है तो हम इसे इसको ट्रू कर देंगे। और ये जो आप देख रहे हैं स्पेस और ये छोटे से हाइफन ये जस्ट कुछ नहीं है इसको कंटिन्यू करने के लिए इस लाइन को कंटिन्यू करने के लिए हम इसे ऐसे भी कर सकते हैं। यहाँ पे हम डायरेक्ट ट्रू लिख सकते हैं इसको हम तो फ्रेंड्स चलिए देखते हैं इस कोड को रन करते हैं देखते हैं कैसे काम करता है। ओके सबसे पहले हम एक काम करेंगे यहाँ जाएँगे इस फोल्डर में एक बटन बना लेते हैं ताकि उस बटन पे जब हम क्लिक करें तो ये ऑटोमेटिक ये हमारा वीबीए रन हो। तो हम यहाँ पे जाएँगे सबसे पहले इंसर्ट यहाँ पे हम कोई भी एक शेप ले लेंगे। ये मैंने एक शेप ले लिया और इस शेप को मैं कोई भी नाम दे दूंगा एक, जैसे my convert my PDF convert मैंने ये नाम दे दिया। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, हम हमने जो कोडिंग कर रखी है उसको सिंपली हमें यहाँ जाना है और असाइन मैक्रो कर देना है। तो मैंने मैं, मैंने ये मॉड्यूल टू पे बनाया था, module two dot my P D F. So हम यहाँ जाएंगे, सिंपली ओके क्लिक कर देंगे। ओके, नाउ हमारा बटन रेडी है फ्रेंड्स। सो जैसे ही अब हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, हमारा ये जो सिलेक्टेड रेंज है वो पीडीएफ में कन्वर्ट हो जाएगी और इस नेम से सेव हो जाएगी। इस नेम सपोज यहाँ पे माई नेम है, मैं यहाँ पे कुछ भी देता हूँ। सपोज यहाँ पे मैं देता हूँ माई अब जब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो मेरी जो ये रेंज है ये पीडीएफ में कन्वर्ट हो जाएगी और इस नेम से, इस नेम से जो हमने लोकेशन डिफाइन किया है उस लोकेशन सेव हो जाएगी। तो चलिए देखते हैं। ओके, तो मैंने क्लिक कर दिया है कन्वर्ट पीडीएफ पे। ओके, और ये ज़रा टाइम ले रही है। Okay, now you can see here, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे पास रीडर चूज़ करने के ऑप्शन है यहाँ पे। तो मैं एडोब रीडर को सिलेक्ट करता हूँ। ओके ओके फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पे सिर्फ सिलेक्टेड रेंज ही पीडीएफ में कन्वर्ट हुई है। आ, और ये किस नाम से सेव है, my Excel PDF. Okay, my Excel PDF. चलिए देखते हैं, हम इसे लोकेशन में भी जाकर देख लेते हैं ये कहाँ सेव हुई है। तो हम चलते हैं दिस पीसी। हमने बनाया था फोल्डर, वो थी ई ड्राइव में पीडीएफ के अंदर। आप देख सकते हैं यहाँ पे माई एक्सेल पीडीएफ जो अभी अभी हमने क्रिएट किया। ओके फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं सिर्फ सेलेक्टेड रेंज ही हमारा पीडीएफ में कन्वर्ट हुआ है। सो फ्रेंड्स, आई होप कि आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा होगा। फ्रेंड्स, uh, अगर आपको ये फ्रेंड, uh, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूं आपको पहले नोटिफिकेशन मिल सके। So thank you friends for watching my video.